Hello friends, welcome back my YouTube channel msmaths, जहां मैं अपलोड करता हूं BSc mathematics and physics से रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स। तो मैथमेटिक्स Bsc से रिलेटेड टॉपिक लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम के सॉल्यूशन में आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, that is the simplex method to solve the linear programming problems. So सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम्स क्या होती है। इसके लिए मैंने एक इंट्रोडक्शन वीडियो भी बनाया था जो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। सो, जो लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम्स होती हैं वो क्या होती हैं और वो किस फॉर्मेट में होती है, तो सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम में जो आपको क्वेश्चंस गिवन होते हैं उसमें एक होता है जेड Function जो कि ऑप्टिमाइज करता है, लाइक या तो मिनिमम होता है या मैक्सिमम होता है। अब इसमें वेरिएबल्स होते हैं like x one, x two, x three. अब जनरली हम जो वेरिएबल्स पढ़ते हैं जिसमें हम लीनियर प्रोग्रामिंग मेथड को, लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं ग्राफिकली मेथड से, यानी ग्राफिकली जो उसका सॉल्यूशन किया जाता है वो जो ग्राफिकली सॉल्यूशन है उसमें only and only we can solve that equations, that, uh, optimization which have the, uh, which have the variables is 2. Okay, the number of variables is 2, that is the restriction of that graphically, uh, method. So इसका मीनिंग ये था कि ग्राफिकली मेथड में हम ओनली z अगर उसमें, जैसे हम बात करें m one x plus m two x, uh, sorry, uh, m one x one plus m two x two मान लेते हैं, इस टाइप का कोई आपके पास में, uh, कोई भी एक, uh, एक ऑब्जेक्ट Function है और इसमें आपके पास में दो वेरिएबल है, then you can solve, uh, it by the graphically method. अब आपके पास में जो कंस्ट्रेंट्स होते हैं ना वो कितने भी हो और हमेशा नॉन नेगेटिव होना चाहिए, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अब बात ये है कि उसमें हम सिर्फ दो को सॉल्व करते थे, बट अगर ऐसी कंडीशन हमारे पास में हो जाए, ऐसा कोई क्वेश्चन बन जाए या ऐसी कोई LPP हमारे पास में हो जिसमें more than one variable, sorry more than two variable अगर उसमें हमको सॉल्व करना पड़ जाए, then how can we solve that problem. So for that we will use the method is simplex method. So theory of simplex method में आज पूरा इंट्रोडक्शन देंगे, किस टाइप से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है वो सारा इसमें हम देखेंगे। तो Simplex Method की जो डेफिनेशन है वो यही है कि it is the solution, it is the method of solution of linear programming problem. ये मेथड होता है इसको सॉल्व करने का, LPP को सॉल्व करने का, ठीक है, जिसमें which has the more than two variables, जिसमें मोर देन टू वेरिएबल्स होते हैं।
Okay, so it is a step by step method. ये स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। इसमें एक्चुअली हम टेबल के फॉर्मेट में इसका बेसिक फिजिबल जो सॉल्यूशन होता है वो फाइंड किया जाता है। एंड then जब हमारे पास में सारे चीजें मैक्सिमम लाइक पॉजिटिव हो जाता है तो उस टाइम पे हम उसका ऑप्टिमाइजेशन वैल्यू जो है वो वेरिएबल्स की फाइंड करके हम फाइंड कर सकते हैं। अब इस क्वेश्चन, इस मेथड का एडवांटेज ये है कि हम इससे दो वेरिएबल वाले भी सॉल्व कर सकते हैं, तीन वाले भी कर सकते हैं ना, मोर देन टू वाले भी इससे सॉल्व कर सकते हैं। ग्राफिकली मेथड से आप only and only two variable वाले सॉल्व कर सकते हैं, but by this method we can you, uh, we can solve, uh, all the questions of like linear programming problems. Okay, इससे आगे भी हम और मेथड्स पढ़ेंगे, बिग एम मेथड लाइक और भी कुछ टाइप के मेथड होते हैं, बट ये सिंप्लेक्स मेथड जो होता है ग्राफिकली मेथड के बाद में सबसे अच्छा मेथड है। So it is a method to solve a linear programming problem of the two or more variables. So it is a step-by-step method to find the solution of the LPP in which we, uh, in which, uh, we find the basic feasible solution for only maximum optimization. That is very important. Optimization always maximum हो, होना चाहिए। जब भी आपके पास में z कोई भी गिवन है तो वो z हमेशा मैक्सिमम होना चाहिए। अगर वो मिनिमम है तो will reduce into the maximum, और वो कैसे रिड्यूस करते हैं मैं आपको अभी आगे बताने वाला हूं। बात करते हैं vector associated to LPP. LPP के साथ में हम जब भी कोई काम करते हैं तो उसके साथ में एक मैट्रिक्स, जो एलपीपी का फॉर्मेट होता है वो मैट्रिक्स फॉर्मेट का होता है, और उसी मैट्रिक्स के सेट को या फिर मैट्रिक्स को ही हम वेक्टर के फॉर्म में उसको वेक्टर कहते हैं, लाइक उसको समझते हैं। एलपीपी का जो फॉर्मेट होता है वो इस टाइप से होता है, यानी कि जेड जो हमारे पास में C one X one plus C two X two plus C three X three ऐसे करते हैं हमारे पास में सी एन एक्स एन तक चलता है। और जो कंस्ट्रेंट्स आपको गिवन होते हैं वो बहुत सारे कंस्ट्रेंट्स हो सकते हैं, like A one X one, A one one X one, A one two, और ये क्या करते हैं मैट्रिक्स का फॉर्मेट करता है, जैसे A one one, A one two, A one three, है ना। मान लेते हैं अगर आपके पास में इस टाइप के कोई कंस्ट्रेंट्स हैं तो ये क्या करेंगे, एक मैट्रिक्स को एसोसिएट करेंगे, एक मैट्रिक्स, तो इसको हम कहेंगे वेक्टर। अब ये कौन-कौन से वेक्टर होते हैं, अलग-अलग टाइप के इसमें वेक्टर होता है और हम उन्हीं को यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। और अब यहाँ पे ये क्या होता है, इनके सिंबल्स होता है ना। यहाँ पे क्या होता है एक्चुअली, जब भी आप कंस्ट्रेंट्स को देखते हैं तो या तो वो मिनिमम, या तो वो लेस देन इक्वल होता है, या ग्रेटर देन इक्वल होता है, या फिर वो इक्वल होता है इस बी, यानी कि कोई कांस्टेंट होता है। ओके, सो अगर हम इसको जिसको जनरलाइज करते हैं तो हम इसको इस फॉर्मेट में लिखते हैं, A M, A M one X one plus A M two X two plus like A M और एन तक चलता है। अब बात आती है यहाँ पे कि जो हमारे पास में x और ये सारे क्या होते हैं, तो ये सब जो है वो ना यहाँ पे जो इसके जीरो से स्टार्ट होते हैं, zero one two three four five N तक ये चलते जाता है, कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे एक्स वन वाई वन ये सारे वेरिएबल्स हैं और A one one, A one, A, A one two, A two two, ये these are the constants. Okay, और दूसरा यहाँ पे सी वन सी टू जो है वो कांस्टेंट कॉफिशिएंट होते हैं, जो कि जिसको हम कॉस्ट ऑफ वेरिएबल कहते हैं, जो कि आप यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं। इसमें जो सी वन सी टू जो कि आपके पास में ऑब्जेक्ट Function होता है उसके साथ में एसोसिएटेड होता है, उनके कॉफिशिएंट्स होते हैं, इसको हम प्राइस या कॉस्ट कहते हैं ऑफ वेरिएबल। ओके, then हम बात करते हैं यहाँ पे कि जो सेट ऑफ सी होता है ना, ये सारे जो कोफिशिएंट्स होता है C one C two C three, इनका जो सेट होता है the set of C these okay these coefficient, okay the set of these coefficient is called the cost vector और प्राइस वेक्टर। इसको या तो हम कॉस्ट वेक्टर कहते हैं या फिर प्राइस वेक्टर कहते हैं। अब देखो ये आपको टर्मिनोलॉजी जो है वो इसकी पता होनी चाहिए, क्योंकि जब हम इसके क्वेश्चंस को करेंगे तो ये टर्म्स हम वहां पे यूज करेंगे और फिर आप इन टर्म्स में हो सकता है थोड़ा कंफ्यूज भी हो जाए कि कॉस्ट वेक्टर क्या होता है, the cost क्या है वेरिएबल की, तो सर आपको पता होना चाहिए जो, जो आपका ऑब्जेक्ट Function है उस ऑब्जेक्ट Function में जो वेरिएबल्स होता है उसका कोफिशिएंट जो होता है वो उसकी कॉस्ट कहलाता है। ठीक है, then हम बात करते हैं यहाँ पे अल्फा जे से मैं डिनोट कर रहा हूँ जो वेरिएबल्स हैं, जो वेरिएबल्स के ना कंस्ट्रेंट्स के वेरिएबल के जो कोफिशिएंट है, like A one one, A one two, A two three, like ये जितने भी जो इसके कॉन्स्टेंट्स हैं उसको हम एक्टिव वेक्टर कहते हैं ना। ये जितने भी है, जैसे हम बात कर रहे हैं जो मैट्रिक्स हम बना रहे थे A one one, A one two, A one three, इससे जो भी पूरा मैट्रिक्स बनेगा उसको हम क्या कहेंगे यहाँ पे, आ, उसको हम यहाँ पे कहते हैं एक्टिव वेक्टर। ओके, then हम बात करते हैं यहाँ पे जो बी है, यानी कि जो राइट हैंड साइड में जो आप देख सकते हैं कंस्ट्रेंट्स के राइट हैंड साइड में जो सारी वैल्यूज लिखी है उनका अगर हम मैट्रिक्स फॉर्मेशन करते हैं so that is known as the requirement vector, इसको रिक्वायरमेंट वेक्टर कहते हैं। तो ये टर्मिनोलॉजी आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए। नाउ हम बात करते हैं slack and surplus variable, these are the very important. इसका क्वेश्चन कभी कभी एग्जाम में डायरेक्ट पूछ लिया जाता है, राइट the definition या define the slack and surplus variable. इनको डिफाइन करना है, उसकी डेफिनेशन भी मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा और then हम इसको समझेंगे कि ये एक्चुअल में है क्या। सो, सबसे पहले बात करते हैं स्लैक वेरिएबल के बारे में। अब देखो मैं आपको थोड़ा सा समझाना चाहूंगा कि एक्चुअली जब हम यहाँ पे जो ये सिंप्लेक्स मेथड को सॉल्व करते हैं तो उसमें हमारे पास में जो कंस्ट्रेंट्स गिवन है आ, वो हमेशा always should be in the equation. Okay, तो एक्चुअली क्या होता है कि हमको यहाँ पे गिवन कंस्ट्रेंट्स लाइक अगर मैं कह देता हूँ three x plus two y, like ये हो जाएगा three x plus two y plus three z. अब ये लेस देन इक्वल थ्री है, ऐसा हमने कहा भाई हमारा एक कंस्ट्रेंट जो है वो इस टाइप से है। Then हमको क्या करना है, इसको इक्वेशन में कन्वर्ट करना है। तो यार इक्वेशन में कन्वर्ट करना होगा तो हम कैसे करते हैं, तो ग्राफिकली मेथड में तो हम सीधा इसको इक्वेशन कंसिडर करते हैं और उसको हम इंटरसेक्शन फॉर्म में लिख के उसका ग्राफ ड्रॉ कर देते हैं, लाइन का ग्राफ ड्रॉ कर देते हैं। बट यहां पे ऐसा नहीं होगा क्योंकि हम ग्राफ तो बना नहीं रहे, अपने को एक्चुअल वैल्यू चाहिएगी इक्वेशन की। तो ये क्या है, ये वाला जो टर्म आप देख रहे हैं ये वाला टर्म इससे लेस देन है, है ना। लेस देन होता है तो क्या होता है, इधर वाला जो है वो थोड़ा कम है और इधर वाला जो है वो ज्यादा है। तो हम क्या करेंगे, थोड़ा इधर ऐड कर देंगे तो यार ये दोनों बराबर हो जाएंगे। आप इसको एक ऐसे समझ सकते हैं ना, जो हमारे पास में जो तराजू होता है उसको ऐसे समझो ना यार, ये तराजू है मान लेते हैं ये इस टाइप से। अब इधर मैंने कोई कुछ रखा और इधर कुछ रखा, ये वाला थोड़ा भारी है तो नीचे हो जाएगा, ये वाला थोड़ा हल्का है। अब हम कुछ थोड़ा ऐड कर देंगे इधर तो यार दोनों क्या हो जाएंगे, इक्विलिब्रियम में या इक्वल हो जाएंगे। तो वही काम हम यहाँ पे कर रहे हैं, ये स्लैक वेरिएबल और सरप्लस वेरिएबल उसी है ना, उसी टाइप के जो है ना उसी टाइप का काम करता है यहाँ पे, जो दोनों को इक्वल करने का काम करता है ना। इक्वेशन का मतलब ही दोनों इक्वल होता है। तो यार अब हम क्या करते हैं, x one plus two y plus ये हो जाएगा थ्री जेड, या फिर हम इसको एक काम करते हैं ना, यहाँ पे एक्स वन वाई वन के फॉर्मेट में लेते हैं ताकि आपको क्वेश्चंस एक्चुअली जनरली जो होता है ना वो three x one plus four x two plus है ना, ये हो जाएगा, मान लेते हैं three x three is equal, ये लेस देन इक्वल हो जाएगा यहाँ पे, लेस देन इक्वल फाइव मान लेते हैं। अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं कि एक ऐसे वेरिएबल को ऐड कर रहे हैं ना, x one plus four x two plus ये हो जाएगा थ्री एक्स थ्री प्लस हम क्या कर रहे हैं एक्स फोर को यहाँ पे हमने ऐड कर दिया, तो यार ये क्या हो जाएगा, इसके इक्वल हो जाएगा। तो ये जो फोर एक्स फोर है वो क्या कहलाएगा, slack variable. Like the variable which convert inequality, this this is the inequality, so inequality to equation by adding in LHS, यानी कि जो एलएचएस साइड है, यानी कि जहां पे जनरली यही हम ऐसा लिखते हैं ना, एलएचएस साइड में ऐड करते हैं ऐसे एक वेरिएबल को जब इनइक्वलिटी इस फॉर्मेट में हो, लेस देन इक्वल की फॉर्मेट में होता है ना, then it is called the slack variable. इसका एक एग्जांपल भी हमने यहाँ पे लिया है, a one x one plus a two x two, ये इससे लेस देन है तो हमने एक्स थ्री को ऐड किया है, वो एक्स थ्री क्या होगा यहाँ पे स्लैक वेरिएबल हो जाएगा। This is important concept. Now हम आगे बढ़ते हैं, सरप्लस वेरिएबल को समझते हैं, जस्ट इसका अपोजिट हो जाएगा। लाइक हम बात करते हैं एग्जाम्पल के हमारे पास में कोई constraints four x one plus three x two is greater than equal five आपको अगर गिवन है, तो इस कंडीशन में हम यहाँ पे एक ऐसा वेरिएबल ऐड करते हैं, लाइक यहाँ पे x4 इसलिए लिखा है क्योंकि यहाँ पे हमने x3 use ले लिया, इसलिए हम यहाँ पे x4 लिखते हैं ना, ठीक है, तो उसमें ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना। तो ये हो जाएगा x1 प्लस ये हो जाएगा x2। I think this is wrong, यहाँ पे माइनस होना चाहिए था, ये एक्चुअली इसमें से माइनस होगा ना तभी तो ये इसके इक्वल होगा। अब ये चीज बड़ा है तो हम इसमें से कुछ लेस करेंगे, तो भाई साहब हम इसमें से जब लेस करेंगे तो थ्री एक्स टू माइनस मैं यहाँ पे अगर एक्स फोर लेस कर देता हूं, लाइक ऐसा कोई वेरिएबल ले लेता हूं जो उसमें से लेस कर रहे हैं, जिसके कारण ये इसके इक्वल हो जाता है। So the variable which convert which convert inequality to uh, which converts inequality to equation by subtracting L in LHS when the inequality is in the form of greater than equal, then it is called the surplus variable. ये जो x4 है ये सरप्लस वेरिएबल कहलाता है। ओके, सो ये था slack variable and surplus variable में। इसकी डेफिनेशन 100% में एग्जाम में पूछी जाती है, तो आप इसको जरूर नोट करें। नाउ हम बात करते हैं the condition of simplex method. This is very important because it help to solve the LPP by simplex method. ये आप कह सकते हैं एलपीपी सॉल्व करने के वर्किंग रूल में से एक आता है कि इसकी कंडीशन क्या होनी चाहिए। सबसे पहले कंडीशन की मैं अगर बात करता हूं तो वह the optimization should be maximum always. Optimization जैसे आपको गिवन है z is equals to three x one plus four x two plus five x three, ये हमेशा मैक्सिमम ऑप्टिमाइजेशन के लिए ही क्वेश्चन होना चाहिए। अब अगर आपको यहाँ पे ऐसा कह देते हैं कि भाई साहब ये मैक्सिमम नहीं है, ये आपको क्वेश्चन ने दे दिया कि ये मिनिमम है, तो यार यहाँ पे इन्हें यहाँ लिख दिया मिनिमम। सो नाउ हम इसको कन्वर्ट कैसे करेंगे, तो यार इसको कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको मैक्सिमम लिखेंगे, यहाँ पे आगे लिखेंगे जेड, इनके जितने भी साइन है ना साइन चेंज कर देंगे तो ये हो जाएगा minus three x one minus four x two minus five x three हो जाएगा। तो ये किस में कन्वर्ट हो गया, मैक्सिमम में कन्वर्ट हो गया। अगर कोई माइनस है तो प्लस कर दो, प्लस है तो माइनस कर दो, उसको क्या कर देंगे हम, साइन चेंज कर देंगे। So it is, uh, if it is the minimum to convert into maximum then we will change all the sign of object function. Okay, now हम आगे बढ़ते हैं। All the constraints should be in the form of equation, और इक्वेशन की फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करना वो भी आपने बताया। हमने बताया कि सरप्लस एंड स्लैक वेरिएबल का यूज करते हुए उसको हम क्या करेंगे, इक्वेशन में कन्वर्ट करेंगे। Then all the elements of requirement vector, यानी कि बी जो है वो रिक्वायरमेंट जो वेक्टर है उन सबके पॉजिटिव होने चाहिए। मतलब आपको अगर कोई कंस्ट्रेंट ऐसा गिवन है, लाइक मैं बात करता हूँ three x plus four three x one plus four x y four x two plus six x three is equals to minus four, अगर ऐसा कहीं आपको अगर गिवन है, अगर मान लेते हैं ऐसा इक्वेशन भी आपको अगर मिल रहा है, ठीक है, यहाँ पे मैं कह देता हूँ भाई एक्स थ्री जो है वो एक स्लैक वेरिएबल है और ये इस टाइप का आपके पास में जो इक्वेशन बन रहा है, बट यहाँ पे ये जो इसका सेट जो बनेगा उसमें मैट्रिक्स जो बनेगा उसमें कोई भी एलिमेंट जीरो ना नेगेटिव नहीं होना चाहिए। अगर ये नेगेटिव है तो हम क्या करेंगे, इसके साइन को इधर लाएँगे, यानी कि पूरे को मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस साइन से मल्टीप्लाई करने पे ये प्लस में कन्वर्ट होना चाहिए। मतलब जो बी की जो मैट्रिक्स बन रही है यानी कि रिक्वायरमेंट वेक्टर जो बन रहा है वो पूरा का पूरा पॉजिटिव होना चाहिए। नाउ हम आगे बात करते हैं, नेक्स्ट हमारे पास में है all the variables should be non negative, सारे वेरिएबल्स नॉन नेगेटिव होने चाहिए, like x one, x two, x three है ना, एक्स एन, सारे जो है वो नॉन नेगेटिव यानी कि ग्रेटर देन इक्वल जीरो होने चाहिए। ये था कंडीशंस के बारे में और ये कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करते हैं कि हमारे पास में जो टेबल बनती है, नहीं, this is a step by step method और इसको हम टेबुलर फॉर्म में सॉल्व करते हैं। तो जो टेबल बनेगी यार वो कैसे बनेगी, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। जो टेबल का कंसेप्ट है उसको समझना जरूरी है। अब देखो यहाँ पे टेबल बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले लिखना पड़ेगा कॉस्ट ऑफ बेसिक्स। अब ये बेसिक क्या होता है वो भी हम आपको बताएँगे। सबसे पहले आपको लिखना होगा यहाँ पे बेसिक। तो जो मैट्रिक्स बन रही है यानी कि ये जो कंस्ट्रेंट्स की जो मैट्रिक्स बन रही है, यहाँ पे हम इसको देखते हैं तो ये जो वेरिएबल्स के कोफिशिएंट्स हैं इनकी जो मैट्रिक्स बनेगी उसमें कौन सा जो ऐसा मैट्रिक्स है जिसको इक्वेशन में कन्वर्ट करने के बाद में ना slack and surplus variable add करने के बाद में जो इक्वेशन बन रही है उस इक्वेशन का जो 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 कोफिशिएंट है वेरिएबल के उनकी जो मैट्रिक्स बनेगी उसमें कौन सा एलिमेंट आइडेंटिटी मैट्रिक्स बना रहा है। आइडेंटिटी मैट्रिक्स का मतलब होता है जिसमें ये इस टाइप से डायगोनल में एलिमेंट्स वन होता है ना, ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स होती है थ्री क्रॉस थ्री की, और ये होती है टू क्रॉस टू की। इस टाइप का अगर कोई एलिमेंट जो आइडेंटिटी मैट्रिक्स बना रहा है तो उसको हम कहेंगे बेसिक्स। ओके, बेसिक तो वो हम यहाँ लिखेंगे, उसको जनरली अल्फा बीटा किसी भी डिनोट किया, आ, मतलब किसी भी कर सकते हैं, अल्फा वन अल्फा टू ऐसे हम डिनोट करेंगे। और फिर उसका कॉस्ट हम यहाँ पे लिखेंगे, यानी कि उसकी जो जेड Function यानी कि जेड जो है उसकी वेरिएबल कॉस्ट। अभी आपने आपको बताया कॉस्ट का मतलब क्या होता है, कॉस्ट वेक्टर को हम यहाँ पे लिखेंगे। देन हम यहाँ क्या लिखेंगे, वेरिएबल्स लिखेंगे एक्स बी, और यहाँ पे हम लिखेंगे रिक्वायरमेंट वेक्टर यानी कि बी की वैल्यू। फिर हम क्या करेंगे, जितने भी वेरिएबल है X one X two X three या Y one Y two Y जो भी आप कंसिडर करते हैं वो हम यहाँ लिखेंगे, उनकी वैल्यूज को लिखेंगे। देन हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, उनकी कॉस्ट लिखेंगे, यानी कि जेड Function में उनका कॉफिशियंट क्या है तो वो होगा C one C two C three. Okay, ये ऐसे आपको लिखना है। देन हम क्या करते हैं, यहाँ पे सबसे पहला काम हमारा जो होता है उसमें क्या होता है, आपको जेड जे फाइंड करना होता है। जेड जे का मतलब होता है कि इसको यहाँ पे सॉरी हाँ इसको इसकी कॉस्ट को इससे मल्टीप्लाई करना है, इसकी कॉस्ट को इससे मल्टीप्लाई करना, यानी कि जितनी भी कॉस्ट है उस वेरिएबल से मल्टीप्लाई करके सबको ऐड करना, और सबको हम ऐड करते हैं। उसके बाद में हम जेड Function फाइंड करते हैं, फिर इस जेड में से सी को लेस करते हैं, यानी कि Z J minus C J हम यहाँ पे क्या करते हैं, लेस करते हैं, और फिर हमारे पास में ये वैल्यूज आती है। इन वैल्यूज के बेसिस पे देखते हैं कौन सा मोस्ट नेगेटिव है। अब क्या करना है, मोस्ट नेगेटिव करना है। बट एक बात यहाँ पे ये भी ध्यान रखें कि कभी-कभी कुछ बुक्स में C J minus Z J लिखा है, तो उस टाइम पे हम क्या लेंगे, मोस्ट पॉजिटिव ले लेंगे। भाई साहब इस कंडीशन में मोस्ट पॉजिटिव ले लेंगे, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, मोस्ट नेगेटिव ले लेंगे। आई बात समझ में? तो यार यहाँ पे क्या हो जाएगा, मोस्ट नेगेटिव टर्म को आपको लेना है, फिर वहां पे की एलिमेंट होता है, की एलिमेंट से हम अगेन क्या करते हैं, उसको वापस आइडेंटिटी में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं। बट अभी तक के लिए आपको इतना ही समझना है कि टेबल का फॉर्मेशन कैसे करना है, और मेथड अगर आपको समझना है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, जहां पे इसका एक क्वेश्चन हमने सॉल्व कर रखा है, और दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। एक क्वेश्चन अगर आपने इसका सॉल्व कर लिया तो आप इजीली सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, बिकॉज सबका मेथड जो होता है वो एक ही होता है। बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना होता है कि टेबल में आइडेंटिटी को कैसे बनाना है। सो आई होप आपको ये जो पूरा कंसेप्ट है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। So thanks for watching this video, keep watching msmaths and subscribe the channel MS Maths.